ध्यान क्या है? ध्यान कैसे करें? ध्यान करने के क्या-क्या फाइदे हो सकते हैं? हमारा मन किसी एक चीज पर कंसंट्रेट नहीं कर पा रहा हम किसी चीज के वारे में विसुलाइज नहीं कर पा रहे हैं कंसंट्रेशन कैसे अच्छा करें? आज की इस वीडियो में जो भी बाते में आपको बताऊंगा उन बातों को ध्यान से सुनिए क्योंकि इस वीडियो के बाद आपके सभी सवालों के जबाब आपको मिल जाएंगे वैसे सभी स्टुडेंट का मन पढ़ाई में नहीं लगता चाहे वो पढ़ाई आध्यात्म की कर रहे हो चाहे वो पढ़ाई medical science की कर रहे हो या किसी unfilled की कर रहे हो यदि उनका मन पढ़ाई में नहीं लगता है तो मैं उन्हें student को बताना चाहूंगा कि meditation, technique के द्वारा उन्हें पढ़ाई में भी मदद मिल सकती है और आपका concentration भी बढ़ेगा और जो student ये decide ही नहीं कर पाते कि उन्हें भविश्य में करना क्या है या वो decision नहीं ले पाते हैं उन्हें भी meditation technique से decision making में मदद मिलेगी और साथ ही साथ वो age group जहें जीवन में peace, self-realization, self-awareness और live in present moment चाहते हैं उन्हें भी meditation technique से मदद मिल सकती है यानि ध्यान के द्वारा वो हर प्रकार की सांती प्राप्ट कर सकते हैं इस वीडियो का main focus उन सभी age group के लिए है जो meditation technique के द्वारा अपने जीवन में कुछ नकुछ changes चाहते हैं चाहे वो आध्यात्म से related हो self realization से related हो visualization से related हो या किसी भी प्रकार की ध्यान संबंधी चीज से related हो लिकिन इन सभी result को वास्तों में पाने के लिए आपको भी हमारे साथ meditation करना होगा इन सभी चीजों को अपने अंदर महसूस करने के लिए आपको लगबग दो माह का समयल लग सकता है तो patience बनाए रखिएगा उसके बाद आपको result दिखाई देने लगेंगे वैसे अगर आप meditation करना चाहते हैं तो सुरुवात में कम से कम आपको 10 minute meditation अवश्य करना चाहिए किसी भी व्यक्ति को meditation अपनी एज के बराबर प्रति दिन करना चाहिए फॉर इग्जामपल अगर आपकी एज 22 साल है तो आपको average 22 minute प्रति दिन meditation करना चाहिए वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपको बता दूँ कि आज हम ध्यान क्या है ध्यान कैसे करें और ध्यान के फाइदे क्या है यानि what is meditation how to meditate और benefit of meditation के बारे में बात करेंगे तो चलिए सबसे पहले जानते हैं कि ध्यान क्या है ध्यान मतलब एक तरह का meditation ध्यान का मतलब अपनी सोई हुई सक्तियों को जगाना और अपने दिमाग का 100% इस्तेमाल करना है साइंस के अनुसार हम अपने दिमाग का केवल दो परदिसत ही इस्तेमाल करते हैं साधारन सब्दों में अगर हम इसे जानने की कोशिस करें तो मान लिजे हमारे हाथ में सरसो के दो दाने हैं हमने उन दोनों को जमीन पर विखेर दिया और अब हम उन दोनों दानों को समेटना चाहते हैं इस क्रिया के लिए हमने अपने दिमाग को कई जगा विखेर दिया है मेडिटेशन एक माध्यम है जिसके द्वारा हम अपने दिमाग को जो की विखर चुका है उसे एकत्रित करके उस जगा पर लगाना जहां पर हम उसे लगाना चाहते हैं वो जगा कुछ भी हो सकती है कुछ लोगों के लिए वो जगा भगवान है कुछ लोगों के लिए वह एक बिजनस हो सकता है कुछ लोग अपना ध्यान पैसों पर लगाना चाहते हैं और कुछ लोगों के लिए वह पढ़ाई हो सकती है तो यह व्यक्ति के अनुसार बदलता रहता है तो अन्तता हम यह कह सकते हैं कि वह कुछ भी हो सकता है जहां पर आप अपना ध्यान लगाना चाहते हैं यह हम यूँ भी कह सकते हैं कि यह अपने आपको ताजा एवं सदैव युवा रखने का एक साधन है। जीवन को पूरी तरह से जीने का एक प्रियाश है। कभी कभी हमारे साथ ऐसा होता है कि हम ध्यान करते वक्त डरने लगते हैं। यदि आप ध्यान से डरते हैं तो इसका मतलब आप अपने जीवन से डरने लगे हैं। तुम अपने आपको जानने से डरते हो। अवेर होने से डरते हो। तुम उस सचाई को जानने से डरते हो। अगर इस प्रकार की भावनाएं आपके अंदर आती हैं, तो इसका मतलब आप meditation को seriously नहीं ले रहे हैं, आप उससे मजाग कर रहे हैं, आप उसको वास्तों में जानना नहीं चाहते, सिरिप आप उसे करना चाहते हैं, जबकि आप यहां भूल जाते हैं, कि यदि किसी चीज को आप करना चाहते हैं, और उसे forcely करेंगे, तो आप उस चीज पर focus बना ही नहीं सकते, और जब आप focus बना ही नहीं पाएंगे, तो आप कैसे ध्यान कर सकते हैं, कैसे meditation कर सकते हैं, अगर तुम वास्तों में ध्यान के बारी में जानना चाहते हो, तो तुम्हें सबसे पहले ध रगत पर विश्वास करना होगा, उस सुक्ष्व आत्मा पर विश्वास करना होगा, तब ही तुमसे ध्यान हो पाएगा, अब सवाल आता है कि ध्यान करें तो कैसे करें, अगर आप सुरुवाती तौर में ध्यान करना चाहते हैं, तो आप अपना ध्यान दस मिनट से सुरू क Meditation करने के लिए कुछ असान तरीके मैं आपको बताने वाला हूँ Number One किसी सांध जगां पर आराम से पहट चाहिए कोई soft music चला लीजिए और अपने सांसों को count कीजिए अपने heartbeat को सुनने की कोशिस कीजिए सुरुवात में यह आप 10 मिनट तक करें और धीरे धीरे इसे बढ़ा कर आप प्रति दिन 20 मिनट करने की कोशिस करें अगर आप चाहते हैं तो आप जादा भी कर सकते हैं परन्तु 20 मिनट तो आपको लगभग करना ही है Number Two आप अपने घर पर दिवाल पर या किसी ऐसे जगह कोई point बना कर उसे ध्यान से देख सकते हैं यह भी ध्यान का एक हिस्सा माना जाता है और यह ध्यान करने का सबसे आसान तरीका है यह तरीका जादा तर उन लोगों के लिए recommend किया जाता है जिनें आखों में problem होती है मैंने ऐसा देखा है कि जिन लोगों की आखों में कोई दिक्कत होती है आखों से पानी गिरता है डॉक्टर उनको सलाह देते हैं कि आप किसी एक particular point पर ध्यान केंदित कीजिए उसको focus करिए उसी पर अपना ध्यान केंदित करिए नमब थ्री सुरुवाती दिनों में ध्यान करने के लिए आपकी दिमाग को सांथ होना जरूरी है अगर आपके मन में कोई क्रोध है आप किसी से जिरिस फील कर रहे हैं तो ध्यान होना असंभव है तो सरवर्थम आपको अपने दिमाग से उस क्रोध को निकालना पड़ेगा किसी और के प्रती इर्शा है तो उसे भी आपको निकालना पड़ेगा तब ही आप ध्यान कर पाएंगे नमब फोर, हर काम जो भी आप करते हैं उसे पूरे concentration के साथ करें आप यह देखते रहें कहीं आपका दिमाग कुछ और तो नहीं सोच रहा है अगर आपके दिमाग में कोई काम करते हुए भी दूसरे विचार आते हैं तो आप समच जाएए कि आपके दिमाग को और सांध करने की जरूरत है आपको अपने आप पर और ज़्यादा कंट्रोल करने की जरूरत है सुख आसन में बैट कर अपने सरीर के प्रतेक अंग को तनाव मुक्त करें और यह महसूस करने की कोशिस करें कि आपके सरीर का तनाव आपके सांसों के द्वारा बाहर निकल रहा है अगर आपके किसी विशेश अंग में कोई दर्द है तो आप यह महसूस करने की कोशिस करिए कि वह कम हो रहा है ऐसा करने से आपका सरीर धीरे धीरे ठीक होने लगेगा आपको यह चमतकार जैसा लगेगा लेकिन मैं आपको बता दूँ कि मेडिटेशन यानि ध्यान के जरिये आप बड़ी से बड़ी बिमारी को भी मात दे सकते हैं परंतु सुबह के समय यानि चार से छे बजे की बीज का समय मेडिटेशन के लिए उपयुक्त माना गया है अगर आप चाहते हैं तो आपके लिए सबसे आसान टिप्स या है कि आप बैठ कर 1 से 100 तक काउंट करें और या सेम चीज आप दिन में 2 से 3 बार कर सकते हैं ऐसा करने से आपके माइंड में कॉंसेंट्रेशन की पावर बढ़ेगी और आपके अंदर आने वाले नेगटिव विचार दूर होने लगेंगे ऐसा करने से आपका माइंड एक से 100 तक की गिंती के बीच फसा रहेगा और उसी से आपके माइंड में जो भी negative thoughts आते हैं वो clear होते जाएंगे क्योंकि अभी आप counting करने में बैस्त हैं तो आपका दिमाग किसी और चीज को सोच नहीं पाएगा और थोड़ी दिर बाद जब आप meditation करेंगे तो आपको एक से सो तक को तुबार से count नहीं करना पड़ेगा चलिए अब ध्यान के फायदे जान लेते हैं नमब वन आप भगवान से connect होते हैं नमब टू, meditation से हम अपने ही दिमाग, अपने ही माइन को सांत और relax कर सकते हैं नमब थ्री, कहते हैं मनुष्य का दिमाग अने एक सक्तियों का भंडार है तो meditation के द्वारा आप अपनी सोई हुई उन सक्तियों को भी जगा सकते हैं आप अपनी उस छुपी हुई पावर को महसूस कर सकते हैं जो एक आम इंसान कभी नहीं कर बाता नमब चार, अगर आप यह चाहते हैं कि आप अपने जीवन को पूरता जीएं तो आपको ध्यान यानि meditation अवश्य करना चाहिए नमब फाइब, ध्यान यानि meditation से आप तनावमुक्त जीवन जी सकते हैं नमब सिक्स, आप अपने काम को कम समय में पूरा कर सकते हो जैसे मान लीजिए meditation से पहले आपको किसी काम को करने में 10 मिनट का समय लगता था और meditation करने के बाद आपका focus उस काम को करने में और जादा सक्षम हो जाता है तो जाहिर सी बात है कि आपको जो समय लगेगा वह पहले से कम लगेगा नमब सैवन, आप डेली के वो चीजें जो आप करते थे लोगों के वो नाम जिनने आप भूल जाया करते थे उन्हें याद करने में आपको बहुत जादा मदद मिलेगी नमब एट, आपका सरीर जादा healthy होगा आप जादा काम कर पाएंगे आप जादा समय किसी चीज को उत्सुकता से कर सकते हैं नमब नाइन, आप अच्छी निद्रा लेंगे आपको नीद बहुत अच्छी आएगी नमब टैन, वो इस्टुडेंट जिनका पढ़ाई में मन नहीं लगता है मेडिटेशन करने के बाद वो पढ़ाई में जादा मन लगा पाएंगे और उनको वो चीजे जादा समझ में आएंगी जो मेडिटेशन से पहले उन्हें समझ में नहीं आती थी क्योंकि मेडिटेशन के द्वारा उनकी एकागरता बढ़ती है और जब एकागरता बढ़ती है तो पढ़ाई में मन लगता है और उस चीज को एक बार में समझा जा सकता है जिस चीज को पहले जब फोकस नहीं था तब वह नहीं समझ पा रहा था उसे अब वह बहतर तरीके से समझ पा रहा है And that is the last आप meditation से किसी भी प्रकार की विमारी से लड़ने की सक्ति प्राप कर सकते हैं आप किसी भी ऐसे बिसम परसिती में अपने आपको लड़ने के लिए सक्षम कर सकते हैं तो मैं आशा करता हूँ आपको यह जानकारी पसंद आई होगी पसंद आई है तो लाइक करें चैनल को सब्सक्राइब करें दोस्तों के साथ शेयर करना न भूलें क्योंकि मैं चाहता हूँ कि इस वीडियो से ज़्यादा से ज़्यादा लोग लाब उठा पाएं तो वीडियो को शेयर जरूर कीजिएगा मिलता हूँ अगली वीडियो में किसी नई जानकारी के साथ तब तक के लिए नमस्कार